नमस्कार, ceonlineclasses में आपका स्वागत है और आज हम बात कर रहे हैं lokpal और lokayukt के बारे में। तो जो lokpal है, ombudsman, इसको इंग्लिश में ombudsman कहा जाता है। तो lokpal जो ombudsman संस्था है, इसकी आधिकारिक शुरुआत 1809 में स्वीडन में हुई थी। तो पहली बार lokpal अपॉइंट किया गया था स्वीडन में 1809 में। 20वीं सदी में एक संस्था के रूप में ombudsman का विकास हुआ और यह द्वितीय विश्व युद्ध के बाद तेजी से आगे बढ़ा। द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जब परिस्थितियां बदली तो इसकी आवश्यकता पूरे दुनिया में महसूस होने लगी। 1962 में न्यूजीलैंड और नॉर्वे ने ये प्रणाली अपनाई। तो जो lokpal है ये भ्रष्टाचार को खत्म करने के लिए, भ्रष्टाचार पर रोक लगाने के लिए इस संस्था का विकास किया गया था। वर्ष 1967 में वर्ष 1961 के वाइट्स रिपोर्ट की सिफारिश पर ग्रेट ब्रिटेन ने ombudsman संस्था को अपनाया और लोकतांत्रिक विश्व में इसे अपनाने वाला पहला बड़ा देश बना। इससे पहले जिन लोगों ने अपनाया वो छोटे-छोटे देश थे, लेकिन ब्रिटेन लोकतांत्रिक जो विश्व है, जो लोकतांत्रिक दुनिया है, जितने लोकतांत्रिक देश हैं उनमें से एक बड़ा देश है जिसने इसे पहली बार अपनाया। गुयाना प्रथम विकासशील देश था, डेवलपिंग कंट्रियों में गुयाना ने इसको अपनाया 1966 में। इसके बाद मॉरिशस, सिंगापुर, मलेशिया और बाद में आके भारत ने भी इसको अपनाया। भारत में संवैधानिक ombudsman lokpal का विचार सर्वप्रथम 1960 के दशक की शुरुआत में कानून मंत्री अशोक कुमार सेन ने संसद में प्रस्तुत किया। तो उस समय जो हमारे देश के कानून मंत्री थे उन्होंने इस विचार को सबसे पहले संसद में रखा था, नेहरू जी के समय के तुरंत बाद। lokpal एवं lokayukt शब्द प्रख्यात विधिवेत्ता डॉक्टर एल एम सिंघवी ने पेश किया। तो जो lokpal शब्द है या lokayukt शब्द है, इसका प्रयोग पहली बार डॉक्टर एल एम सिंघवी ने किया था। वर्ष 1966 में प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग ने सरकारी अधिकारियों, संसद सदस्य भी इसमें शामिल थे, के विरुद्ध शिकायतों को देखने के लिए केंद्रीय तथा राज्य स्तर पर दो स्वतंत्र प्राधिकारियों की स्थापना की सिफारिश की थी। 1966 में जो प्रशासनिक सुधार आयोग बना था उसने पहली बार सिफारिश की थी कि जो हमारे सरकारी अधिकारी हैं, संसद सदस्य हैं, अगर उनके विरुद्ध कोई शिकायत आती है केंद्रीय स्तर पर या राज्य स्तर पर तो उनकी जांच के लिए एक स्वतंत्र संस्था होनी चाहिए। वर्ष 1968 में लोकसभा में lokpal विधेयक पारित हुआ, लेकिन लोकसभा तुरंत विघटित हो गई और जिस वजह से जो lokpal बनने का भारत का एक मुहिम था वो वहाँ पे असफल हुई। फिर वर्ष 2011 में यह विधेयक पारित करने के लिए 8 प्रयास किए गए, लेकिन सभी में असफलता मिली। वर्ष 2011 में जब डॉक्टर मनमोहन सिंह की जी की सरकार थी, यूपीए की सरकार थी, उस समय इसको पारित करने की 8 बार कोशिश की गई, लेकिन कभी सफलता नहीं मिली, क्योंकि जो डॉक्टर मनमोहन सिंह की सरकार थी वो मिली जुली सरकार थी।
वर्ष 2002 में एम एन वेंकटचलैया की अध्यक्षता में संविधान की कार्यप्रणाली की समीक्षा के लिए गठित आयोग ने लोकपाल व लोकायुक्तों की नियुक्ति की सिफारिश करते हुए प्रधानमंत्री को इसके दायरे से बाहर रखने की बात कही थी। तो जो वर्ष 2002 में एम एन वेंकटचलैया की अध्यक्षता में एक संवैधानिक कार्यप्रणाली की समीक्षा के लिए एक आयोग गठित किया गया था, तो उसने लोकायुक्त और लोकपाल की लोकपाल को बनाने की सिफारिश की थी और ये कहा था कि इसमें प्रधानमंत्री नहीं होने चाहिए। वर्ष 2005 में वीरप्पा मोइली की अध्यक्षता में द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग ने सिफारिश की थी कि लोकपाल का पद जल्द से जल्द स्थापित किया जाए। तो जो वर्ष 2005 में उस समय वीरप्पा मोइली केंद्रीय मंत्री थे और यहाँ पे यूपीए वन थी, डॉक्टर मनमोहन सिंह की सरकार थी, उस समय भी इसको शुरू करने की या हमारे लोकपाल जो विधेयक है उसको लाने की बात शुरू हुई थी। वर्ष 2011 में सरकार ने प्रणब मुखर्जी की अध्यक्षता में मंत्रियों के एक समूह पर समूह भ्रष्टाचार पर लगाम लगाने हेतु जो मनमोहन सिंह जी की सरकार थी उसमें प्रणब मुखर्जी वरिष्ठ मंत्री थे, कैबिनेट मंत्री थे, तो उनकी अध्यक्षता में मंत्रियों के एक समूह ने भ्रष्टाचार पे लगाम लगाने हेतु सुझाव देने तथा लोकपाल विधेयक के प्रस्ताव का परीक्षण करने के लिए एक समिति गठित की गई थी। अन्ना हजारे के नेतृत्व में भ्रष्टाचार के विरुद्ध भारत आंदोलन ने केंद्र में तत्कालीन यूपीए सरकार पर दबाव बनाया और इसके परिणाम स्वरूप संसद के दोनों सदनों में लोकपाल व लोकायुक्त विधेयक 2013 पारित हुआ। 1 जनवरी 2014 को राष्ट्रपति ने इसे अपनी सहमति दी और 16 जनवरी 2014 से ये लागू हुआ। तो जो हमारा लोकपाल विधेयक है वो है, वो जो पहली बार बना वो लोकपाल विधेयक 2013 था, लोकपाल और लोकायुक्त विधेयक, जिसे हमारे राष्ट्रपति जी ने 1 जनवरी 2014 को अनुमति दी थी और 16 जनवरी 2014 से ये पूरे देश में लागू हो गया था। लोकपाल विधेयक 2016, तो वो तो पहला लोकपाल था, उसके बाद संशोधन हुआ लोकपाल विधेयक में और ये आया लोकपाल विधेयक 2016, जो वर्तमान सरकार है उन लोगों के द्वारा ये लाया गया। लोकपाल एवं लोकायुक्त विधेयक जो अधिनियम था 2013 को संशोधित करने के लिए जुलाई 2016 में संसद में ये विधेयक लाया गया था। इसके द्वारा यह निर्धारित किया कि किया गया कि विपक्ष के मान्यता प्राप्त नेता के अभाव में लोकसभा में सबसे बड़े विरोधी दल, जो सबसे विपक्ष का जो सबसे बड़ा दल होगा, उसका एक नेता इस समिति का सदस्य होगा। इसके द्वारा वर्ष 2013 के अधिनियम की धारा 44 में भी संशोधन किया गया, जिसमें प्रावधान है कि सरकारी सेवा में आने के 30 दिनों के भीतर लोक सेवक को अपनी संपत्तियों और दायित्वों का विवरण प्रस्तुत करना होगा। जो भी कोई लोक सेवक है उसको अपने दायित्वों में आने के 30 दिन के अंतर्गत अपनी संपत्तियों का ब्यौरा देना होगा।
संशोधन विधेयक के द्वारा 30 दिन की समय सीमा समाप्त कर दी गई। अब जो बाद में संशोधन हुआ उसमें ये 30 दिन की सीमा समाप्त कर दी गई। अब लोक सेवक अपनी संपत्ति और दायित्वों की घोषणा सरकार द्वारा निर्धारित रूप से एवं तरीके से करेंगे। यह ट्रस्टियों और बोर्ड के सदस्यों को भी अपनी तथा पति पत्नियों की संपत्ति की घोषणा करने के लिए दिए गए समय में भी बढ़ोतरी करता है। उन मामलों में जहां वो वे एक करोड़ से अधिक धन सरकारी या दस लाख रुपए से अधिक धन विदेशी धन प्राप्त कर रहे हो तो वहां पे भी छूट दी गई। एक तरफ से ये कहा जा सकता है कि यहाँ पे जो पुराना लोकपाल विधेयक था उसको कमजोर करने की कोशिश की गई। लोकपाल की संरचना क्या है? लोकपाल एक बहुसदस्यीय निकाय है। इसमें कोई एक व्यक्ति नहीं है जो सर्वोसर्वा है। इसमें बहुत सारे सदस्य होते हैं जिसका एक चेयरपर्सन होता है और इसमें अधिकतम आठ सदस्य होते हैं। लोकपाल संस्था का चेयरपर्सन या तो भारत का पूर्व मुख्य न्यायाधीश हो या सर्वोच्च न्यायालय का पूर्व मुख्य न्यायाधीश या असंदिग्ध सत्यनिष्ठ व प्रकांड योग्यता का प्रख्यात व्यक्ति होना चाहिए, जिसके पास भ्रष्टाचार निरोधी नीति, सार्वजनिक प्रशासन, सतर्कता, वित्त, बीमा, बैंकिंग, कानून एवं प्रबंधन में न्यूनतम 25 वर्ष का विशिष्ट ज्ञान हो। तो जो अभी हमारे लोकपाल हैं जस्टिस पीसी घोष, तो वो भी भारत के पूरे पुराने न्यायाधीश हैं। आठ अधिकतम सदस्यों में से आधे न्यायिक सदस्य या तो न्यूनतम 50 प्रतिशत सदस्य अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक और महिला श्रेणी में से होने चाहिए। जो आठ सदस्य हैं उनमें से आधे इन श्रेणियों में से होने चाहिए, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, ओबीसी जो अन्य पिछड़ा वर्ग है, अल्पसंख्यक और महिलाओं में से। लोकपाल संस्था का न्यायिक सदस्य या तो सर्वोच्च न्यायालय का पूर्व न्यायाधीश या किसी उच्च न्यायालय का पूर्व मुख्य न्यायाधीश होना चाहिए। गैर न्यायिक सदस्य असंदिग्ध सत्यनिष्ठ और प्रकांड योग्यता का प्रख्यात व्यक्ति जिसके पास भ्रष्टाचार निरोधी नीति, सार्वजनिक प्रशासन, सतर्कता, वित्त, बीमा, निगम, बैंकिंग, कानून व प्रबंधन में 25 वर्ष का विशिष्ट ज्ञान का अनुभव हो, जो गैर न्यायिक सदस्य है, जो न्यायालय से संबंधी नहीं है, उस तरह के सदस्य। लोकपाल संस्था के चेयरपर्सन के सदस्यों का कार्यकाल पाँच वर्ष या सत्तर वर्ष की आयु जो पहले हो होती है। सदस्यों की नियुक्ति चयन समिति की सिफारिश पर राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। तो राष्ट्रपति के द्वारा इनकी नियुक्ति की जाती है और इनकी, इनका चयन करती है चयन समिति। वो राष्ट्रपति को अपनी सिफारिश भेजेगी और उसके बाद राष्ट्रपति इनका चयन करेंगे। चयन समिति प्रधानमंत्री जो कि चेयरपर्सन होते हैं, लोकसभा अध्यक्ष, लोकसभा में विपक्ष के नेता, भारत के मुख्य न्यायाधीश या उनके द्वारा नामित कोई अन्य न्यायाधीश और एक प्रख्यात न्यायविद से मिलकर गठित होती है।
तो जो चयन समिति होती है उसके सदस्य कुछ इस तरह हैं, जो प्रधानमंत्री हैं वो उसके चेयरपर्सन हैं, लोकसभा के स्पीकर हो गए, लोकसभा में जो विपक्ष के नेता हैं या अगर विपक्ष के नेता नहीं है तो जैसे अभी की स्थिति है तो वहाँ पे जो सबसे बड़ा दल है उसके नेता, भारत के मुख्य न्यायाधीश या उनके द्वारा नामित कोई न्यायाधीश और एक प्रख्यात विधिवेत्ता। लोकपाल तथा सदस्यों के चुनाव के लिए चयन समिति कम से कम आठ व्यक्तियों में से एक सर्च पैनल खोजबीन समिति गठित करती है। इसके बाद है लोकायुक्त। लोकपाल जो है वो होते हैं सेंटर में, केंद्र, केंद्रीय व्यवस्था को देखने के लिए, और लोकायुक्त तो होता है राज्य व्यवस्था को देखने के लिए। उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में प्रशासनिक सुधार आयोग द्वारा भ्रष्टाचार निवारण हेतु केंद्र में लोकपाल तथा राज्यों में लोक, लोकायुक्त संस्थाओं के गठन की अनुशंसा की गई थी और सर्वप्रथम लोकायुक्त का गठन उन्नीस सौ बहत्तर में महाराष्ट्र में किया गया था। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि भारत में लोकपाल लागू होने से वर्षों पहले महाराष्ट्र में लोकायुक्त का की व्यवस्था की गई थी और जब उत्तराखंड में खंडूड़ी, श्री खंडूड़ी जी की सरकार थी तो उस समय उत्तराखंड में भी लोकायुक्त विधेयक लागू किया गया था। इसके बाद हम देखेंगे कि हमारा जो अभी वर्तमान में लोकपाल हैं उनका कब कार्यकाल शुरू हुआ। तो 19 मार्च 2019 को उनका कार्यकाल शुरू हुआ। लोकपाल जो बैठते हैं उनका हेडक्वार्टर दिल्ली में है। अभी जो हमारे लोकपाल हैं उसके चेयरपर्सन हैं पिनाकी चंद्र घोष, जस्टिस पिनाकी चंद्र घोष। और अदर जो अदर मेंबर हैं जुडिशियल मेंबर, उनमें है दिलीप बासाहेब भोसले, प्रदीप कुमार मोहंती, अभिलाषा कुमारी और एक सीट वैकेंट है। नॉन जुडिकल में है दिनेश जैन, अर्चना रामासुंदरम, महेंद्र सिंह, डॉक्टर इंद्रजीत प्रसाद गौतम। और जो इसके ऑफिसर हैं सेक्रेटरी वो हैं ब्रिज कुमार अग्रवाल, बी के अग्रवाल जो आई ए एस हैं। तो ये अभी का जो हमारे लोकपाल है उसका स्ट्रक्चर है। तो दोस्तों आगे भी आपके लिए इस तरह के टॉपिक लाते रहेंगे। तब तक के लिए thank you.